कुछ ऐसी धोनी की बायोपिक, MS धोनी, दान्टोल स्टोरी डारेक्टर नीरेज पांडे थ्रिलर फिल्मों के लिए जाने जाते हैं और उन्होंने क्रिकेटर महेंदर सिंग धोनी के बायोपिक को भी इसी थ्रिलर के अंदाज में बनाया है जो काफी मुश्किल काम लगता है यही वज़ा है कि इन तीन घंटों में फिल्म का इंटर्वल कब हो जाता है पता ही नहीं लगता एक सफल कप्तान के रूप में धोनी के बारे में हम सबसे बहुत से लोग काफी कुछ जानते हैं लेकिन ये फिल्म देखकर लगता है कि हम कुछ जानते ही नहीं, क्यूंकि ये फिल्म बताती है कि धोनी यानि सुसान सिंग राजपूद के पितार, पान सिंग, आनुपम खेर जिस क्रिकेड ग्राउन में पंप ओपरेटर थे, वो उसी ग्राउन में प्रैक्टिस करता था, ध ये फिल्म बताती है कि धोनी की सफलता में उसकी दोस्त, उसके कोच और कुछ अन्य लोगों का भी बहुत बड़ा योगदान है। इस फिल्म से पता चलता है कि किसी टाइम धोनी को यूराज सिंग ने अपने स्टाइल से हरा दिया था। धोनी के जनम से शुरू होके ये कहानी मैच के ट्रैल दिलिप ट्रॉफी में ना पहुंच पाना और उसके टिकेट कलेक्टर बनने की कहानी को सिलसिलावार धंग से दिखाती है। फिलम का पहला सीन जोर भर देने वाला है। ऐसे लगता है कि आप सच में ही क्रिकेट वर्ल्ड कप का फाइनल मैच देख रहे हैं। सुशान की आक्टिंग बढ़िया है और वो इस फिलम में धोनी के तरह लग रहे हैं। ये फिलम मजा देती है, रुलाती है, जोस लगाती है और धेड सारे मनोरंजन भी करती है। दर्शक रहते रहते क्लैपिंग भी करते हुए नजर आते हैं। पूरी फिलम में धोनी और उसकी क्रिकेट पर फोकस दिखती है। जब धोनी का इंडियन क्रिकेट टीम में सेलेक्शन हुआ था, तब वो टेनिस खेल रहे थे। और हाँ, वो लड़की कौन थी। जिसने कहा था, धोनी तुम्हारा कल का माच यादगार होगा। और उसके बात तो धोनी की जिन्दगी ही बदल गई थी।